कैसे हैं आप सब मेरे प्यारे दोस्तों, आपका मेरे किचन में स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं Soyabeanbiryani, सोयाबीन पुलाव भी आप कह सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए दो कटे हुए लंबे प्याज, धनिया पुदीने के पत्ते बारीक कटे हुए, एक बारीक टमाटर कटा हुआ। ये मैंने ली है अदरक, लहसुन और धनिया की पेस्ट। इसमें मैंने आधा इंच अदरक लिया है, छह से सात लहसुन की कलियां, थोड़ा सा ड्राई कोकोनट भी मैंने डाला है और कोरिएंडर यानी धनिया। मैंने दो ग्रीन चिलीज ली हैं और साबुत खड़े मसाले लिए हैं। आप देख सकते हैं इलायची है इसमें, लौंग है, तेज पत्ता है और थोड़ा सा दही डालेंगे हम। ये गरम मसाले हैं। ये है आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और बिरयानी मसाला। आप कोई भी कंपनी का बिरयानी मसाला यूज कर सकते हैं। आलू लिया है मैंने एक बड़ा कटा हुआ और ये है अपना सोयाबीन। तो चलिए शुरू करते हैं Soyabeanbiryani बनाने की रेसिपी। तो सबसे पहले हम सोयाबीन को, मैंने पानी उबाला है, ये इसमें हम डाल देंगे ताकि ये मॉइस्ट हो जाए। ये फूल जाते हैं थोड़ी देर में, अच्छी तरह से ये मॉइस्ट हो जाएंगे। हम इसको पाँच दस मिनट रख देंगे गर्म पानी में। तो मैंने कुकर गैस पे चढ़ा दिया है। मैं अभी इसमें तेल डालूंगी, आप चाहे तो घी में भी बना सकते हैं। दो टेबलस्पून हम तेल डालेंगे। ये मीडियम फ्लेम पे ही हम करेंगे। पहले मैं इसमें हमारे खड़े मसाले डालूंगी। तो हमारे खड़े मसाले अभी उछल रहे हैं, तो अब हम डालेंगे आलू। हम भून के लेंगे, अभी फ्राई करेंगे अच्छे से तेल में। तो ये मैंने अच्छे से धो के काटे हुए आलू हैं, अच्छे से इसको हम फ्राई करेंगे। सकते हैं हमारे आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं तेल में। अब हम डालेंगे इसमें कटा हुआ प्याज, पर इसे मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ, फिर दो कटे हुए लंबे प्याज, इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो हमारे आलू और प्याज पक रहे हैं। मैं इसमें एक कटा हुआ टमाटर डाल दूंगी ताकि ये भी उसके साथ ही अच्छी तरह से पक जाए और इस सबको हम मिक्स करेंगे।
और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ ताकि ये जल्दी पक जाए। ये दो तीन मिनट में अच्छी तरह से पक जाएंगे। हमारे आलू, प्याज और टमाटर अच्छी तरह से भुन रहे हैं, तभी मैं डालूंगी जो मैंने पेस्ट बन, बनाई है अदरक, लहसुन, ड्राई कोकोनट और कोरिएंडर की, वो मैं इसमें मिक्स करूंगी। और हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। हमारे आलू प्याज अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इसको तेल भी छूट रहा है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे हमारे मसाले। मैं डाल रही हूँ हल्दी आधा टेबलस्पून, यह है लाल मिर्च, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। ये जो मैंने मसाले लिए थे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और Briyani मसाला, ये मैं तीनों डाल रही हूँ इसमें। और हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ये सब मसालों को जब तेल छूट जाएगा तब हम इसमें सोयाबीन डालेंगे। तो मैं थोड़ा सा दही डालने वाली हूँ अभी। और जब हम दही डालेंगे तो हम आंच बहुत ही धीमी करेंगे, तो मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा सोयाबीन अच्छी तरह से फूल गया है और ये प्रोटीन युक्त है। तो हम इसको इसका पानी निचोड़ लेंगे। आप चाहे तो पानी भी रख सकते हैं, लेकिन मैं निचोड़ के डाल रही हूँ। इसको हम हमारे मसालों के साथ डाल देंगे, उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बासमती टुकड़ा चावल लिया है, आप कोई भी अपने हिसाब से चावल ले सकते हैं। ये दो कप चावल है। मैंने अच्छे से इसको धो के पंद्रह मिनट पानी में भिगो के इसका पानी अभी निकाल दिया है। और तो आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला जो है वो अच्छी तरह से पक गया है, इसको तेल भी छूट रहा है। ये स्टेज पे हम जो हमारे धुले हुए चावल हैं वो हम इसमें डाल देंगे।
और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो हम चावल को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे दो मिनट तक सोयाबीन और आलू के साथ। इसके बाद हम हमने दो कटोरी चावल लिए हैं तो हम डबल पानी लेंगे, तो चार कटोरी आप पानी डाल सकते हैं। तो हमारे ये चावल अच्छी तरह से फ्राई हुए हैं सब्जियों के साथ, मसालों के साथ। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने ये कटोरी दो चावल लिए हैं, उस हिसाब से मैं साढ़े तीन कटोरी या चार कटोरी इसमें पानी डालूंगी। मैं साढ़े तीन कटोरी पानी डाल रही हूँ ताकि हम कुकर में बना रहे हैं। अगर ये पैन में रहता तो मैं दो कटोरी, आधा कटोरी और ज्यादा डाल देती। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे और हम इसको दो सीटियां लगाएंगे, एक हाई फ्लेम पे और दूसरी वाली जो है वो मीडियम फ्लेम पे। हम इसमें नमक डालेंगे सबसे एंड में। तो हमने पहले भी थोड़ा नमक डाला था, उस हिसाब से आप कम ज्यादा कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से और एक बार मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा धनिया और पुदीना डाल देंगे। अब हम कुकर की लिड लगा रहे हैं और हम आपको हम इसको दो सीटियां देंगे। तो हमारा प्रेशर कुकर ठंडा हो चुका है। तो आप देख सकते हैं हमारी Soyabeanbiryani तैयार हो चुकी है। इसका स्वाद और इसका इसकी महक बहुत ही अच्छी आ रही है। तो हम इसको अभी सर्व करते हैं प्लेट में। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको प्लेट में सर्व किया है। इसका कलर और इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया है। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करना, आप भी खाओ, अपने बच्चों को भी खिलाओ और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के भेजना आपको कैसा लगा है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने फैमिली मेंबर दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you very much.